ठीक है अच्छा आप सुनो सबसे पहले हम बात करेंगे पॉटेंशियल एनर्जी की कि पॉटेंशियल एनर्जी होती क्या है तुम लोगों नहीं वैसे तो नाइन ट्लास में भी पॉटेंशियल एनर्जी के बारे में कुछ तो पड़ा होगा पॉटेंशियल एनर्जी पॉटेंशियल एनर्जी पॉटेंशियल एनर्जी डिपेंड करती है डिपेंड्स ऑन पॉजीशन ऑफ बॉड़ी डिपेंड्स ऑन पॉजीशन ऑफ बॉड़ी यह किस पर डिपेंड करती है कि आपकी बॉड़ी की पॉजीशन क्या है यह भी क्या है ये भी एक scalar quantity है इसकी SI unit क्या होती है इसकी SI unit होती है Joule जिसको denote करते है हम J से और potential energy को generally हम U से denote करते है किसे U से तो potential energy क्या है it depends on position of body या दे अगर मालो की ये जमीन है और H equal to zero तो जमीन से H height पर अगर कोई mass है तो तुम्हें 9 class से या दे इसकी potential energy क्या होती है MGH तो ध्यान से देखो U किस पर depend कर रहा है H पर मतलग आपकी body की क्या height है तो potential energy किस पर depend करती है depends on position of body scalar quantity है और इसकी SI unit क्या होती है इसकी SI unit होती है Joule लिख लो इसका अपनी कापर में इसकी SI unit क्या होती है Joule लिख लो तो potential energy depends on position of body it is a scalar quantity and its SI unit is what its SI unit is Joule लिख लो इसको ठीक है तो potential energy और kinetic energy में difference क्या है kinetic energy depend करती है कि आपकी body चल रही है की नहीं चल रही है है ना याद है तुम्हें तो जिसे अगर कोई mass है M गच तो काइनेटिक energy दो डिपेंड करती है वेलाउसिटी पर पोटेंशन इनर्जी डिपेंड करती है पोजीशन पर ठीक है तो अब तो दिहां से देखना दिहां से देखना लिखो अपनी कॉप में topic लिखो बहुत अच्छा topic है interesting है लिखो अपनी कॉप में relation between relation between potential energy relation between potential energy and force तो बताओ force और potential energy में क्या relation है तो potential energy यू होता है force F होता है तो force का formula होता है minus du upon dx बहुत important relation है कई बार mcq में सीधा आता है relation कि बताओ इसमें से कौन से option सही है तो f equal to होता है minus du by dx तो relation between potential energy and force तो potential energy होता है यू force होता है f और f का formula क्या होता है minus du by dx लिख लो अपनी कॉप में इसको relation between potential energy and force लिख लो इसको ठीक है तो potential energy और force में क्या relation है f equal to होता है minus du upon dx f क्या होता है minus du upon dx तो जिसे मालो मैं तुम्हें question पूछू एक question पूछू कि if potential energy x cube है if u equal to x cube find force at find force at x equal to 1 meter तो बताओ कि x equal to 1 meter पे कितना force लग रहा है तो देखो कैसे करेंगे f क्या होता है f का formula है minus du upon dx तो अगर तुम भूल गए हो तो मैं तुम्हें याद दिला जाएगा minus 3 Newton है ना तो इस तरीके से हम लोग क्या निकालते हैं अगर आपको potential energy दे रखी है तो आप क्या निकाल सकते हो force निकाल सकते हो आपको करना कहें आप u को differentiate करो आपको f मिल जाएगा लिख लो इसका अपनी कॉप्ल में relation between potential energy and force relation between potential energy and force एक कोशन तुम्हें करना है जिसको differentiation नहीं पता है वो आपस सीख लेना अगर आपको x raise to power n का differentiation करना है अब दूल भाई तो कैसे कर दो देखो जो power उसको आगे बुला लो और फिर power में से एक घटा दो जैसे मैंने x cube का कैसे किया जो 3 ने उसको आगे बुला लिया फिर 3 में से एक घटा दिया तो यह कितना हो गया 3x square है ना तो एक कोशन अब तुम solve करो तो कोशन है यह कोशन है यह if u equal to x square आपको बताना है कि find force on particle find force on particle at x equal to 2 बेटा है तो आपको बताना है कि x equal to 2 पे कितना force लग रहा है आपको u क्या दे रखा है यू मतलब क्या होता है potential energy तो अगर u x square है तो आपको बताना है find force on particle at x equal to 2 meter solve करो सब क्या answer आएगा जल्दी जल्दी solve करो क्या आएगा इस cancer f क्या होता है minus du upon dx ठीक है यू आपको x square दे रखा है तो कैसे differentiate करेंगे जो power है उसको माइनस को मत छेड़ो जो power है उसको आगे बुला लो और फिर power में से एक घड़ा दो तो यह कित्ता बच्चे का minus 2x से 2 minus 1 1 होता है और फिर मैंने का पर पूछा x equal to 2 पे तो x की जगे 2 पट करो तो minus 2 into 2 तो answer के ताया minus 4 Newton इस तरीके से अगर आपके पास potential energy है तो आप उससे क्या निकाल सकते हो force किसी को अब इसमें कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो किसी को इसमें कोई doubt है तो पूछ लो यश कोई doubt है चारू विदुशी दिश्या कोई doubt है तक कुछ हो तर एक example लोट दे दो ना एक और ठीक है वह तुम try करना है ना एक और तुम try करना मैं जल्द जल्दी करना है ना तुम परहा स्प्रिंग कराना है अच्छ और आपको बताना है find force at x equal to 0 जल्दी करो क्या है इसका अंसर याद रखना किसी भी constant का differentiation क्या होता है जीरो तो यू आपको दे रखाए 2 प्लस x square find force at x equal to 0 तो बताओ x equal to 0 पे कितना force लगेगा जल्दी करो सब कितना है इसका अंसर यू 2 प्लस x square है तो force क्या हो जाएगा minus du by dx इस minus को मत चिरू देखो खाली 2 का differentiation तो 0 होगा और x square का कितना हो जाएगा 2x और फिर x 0 पुट करो तो आंसर कितना हैगा 0 Newton ठीक है इस तरीके से करते है इसमें कोई doubt है तो आप पूछ सकते हो ठीक है अच्छा ठीक है तो next लिखो अपनी copy में वहत important है next लिखो अपनी copy में force due to spring force due to spring मतलब एक spring कितना force लगा सकती है topic लिखो अपनी copy में force due to spring ठीक है अब तुम सब ग्यान से समझना suppose करो कि यह कोई spring है मान लो कि यह कोई spring है और इधर से यह spring बंदी हुई है मान लो इधर दिवार है है ना और अब तुम क्या करना तुम लोगों ने कभी भी spring को compress किया है तो अगर तुम किसी भी spring को compress करते हो ना ऐसे या मान लो किसी spring को खीचते हो तो इन दोनों case में spring आप पर force लगाती है है ना suppose करो suppose करो कि आपने spring को x distance की जा कितना मान लो कि पहले spring की length थी L इस L का मतलब होता है natural length ल का मतलब क्या होता है natural length natural का मतलब है कि ना तो spring में कोई compression है मतलब ना तो spring को किसी ने दबा रखा है और ना spring में कोई extension है No compression No extension उस को हम क्या बोलते है natural length और अब मान लोकी आपने spring को x distance कीचा कितना x distance कीचा तो आपने क्या किया is spring को खीच के spring की length बढ़ा गी तो आपने क्या किया spring को कितना खीच इतना आपने spring को खीच ठीक है तो तुम देखे ना अगर तुम किसी भी स्प्रिंग को कीचोगे ना तो इस प्रिंग आप पे उल्टा फोर्स लगाएगी अगर आपने स्प्रिंग को आगे की तरफ कीचा तो इस प्रिंग आप पे पीछे की तरफ फोर्स लगाएगी और वो जो फोर्स होता है ना व हमें constant k से तो force का formula आता है kx इस k का मतलब है spring constant दिखो अपनी copy में इस k का मतलब है spring constant x का मतलब क्या है x का मतलब है कि कितना compression है आपने कितना compress किया या फिर आपने कितना extend किया और यहां पे एक minus आता है minus क्यों आता है क्योंकि आपने spring को खीचा तो spring आपने आपने force उल्टा लगाया अगर यही आप spring को compress करोगे तो spring आपको धक्का मारेगी तो अगर आप spring को खीचते हो तो force उल्टा लगता है अगर आप spring को compress करते हो तो अभी force उल्टा लगता है तो यह minus तो direction के लिए यह k होता है spring constant x का मतलब क्या है कि आपने कितना compress किया या कितना extend किया तो लिखो अपनी copy में force का formula है minus kx k होता है spring constant जिसकी unit होती है newton upon meter लिखलो अपनी copy में फिर मैं इसका question करा हूँगा तो ज्यादा समझ में आएगा एक बार लिखो इसको spring बनाना L लिखना क्या होता है और फिर यह formula लिखना और K क्या होता है spring constant जिसकी unit क्या होती है newton upon meter लिखो कई बार exam में सीधा spring constant की unit पूछी जाती है तो क्या unit होती है newton upon meter लिखलो इसको अपनी copy में फिर अपन इसके question करते है और doubt है तो पूछ लो अब दूट है तब unmute करके पूछ सकते हो यश विदूशी कोई भी डाउट है तो पूछ लो सर के का थोड़ा समझ नहीं आया मैं एक बार वापिस समझाता हूं रुको यह लिख लो मैं वापिस यह स्लाइट समझा देता हूं वापिस समझा देता हूं क्योंकि यह जो स्प्रिंग है यह तुम्हारा लास तक पीछा नहीं छोड़ेगी चैटा नबर 15 तक तो इसको इसलिए बोल रहा हूं आद समझ लेना इस टॉपिक को ठीक है यह काम करता हूं मैं वापिस समझा देता हूं एक सेकंड रुपना हां जस्किमी वन सेक्ड ठीक ह और इससे मान लो कि यह कोई प्रिंग है ओर इस प्रिंग की जो नेचूरल लेंथ है वो है ल नेचूरल लेंथ का मतलब है कि ना तो आपने स्प्रिंग को खीच रखाए ना कम्प्रेस कर रखाए ठीक है अब मान लो कि इस spring को मैं खीचता हूँ मान लो spring को मैं कितना खीचता हूँ मैं इतना खीचता हूँ तो मैंने कितना खीचा suppose कर कि मैंने spring की length कितनी बढ़ाई मान ले मैंने length बढ़ा दी x मैंने spring को इतना खीचा तो spring को जितना ज़ादा खीचेगा न spring उतना force लगाईगी तो force directly proportional किसके है x के तो इस proportion को replace करके मैंने constant लगाया k और इस k को बोलते हम spring constant इस k को हम क्या बोलते spring constant और ध्यान से देख तो अपने spring की length जब बड़ी करी तो spring अपने पर force का लगाईगी पीछे तो इसके यहाँ पर क्या आया minus तो force का फार्मुलाह क्या है minus k x spring constant की unit होती है newton upon meter क्या होती है Newton upon meter कैसे आया दिख f का formula कह है minus k x तो k का formula क्या आएगा minus f upon x तो force की unit newton x की होती है meter तो k की unit किती हा गई newton upon meter यहां से आही है ना अब देखो तो लिखो अपनी copy में इतना लिख लिए तो लिखो एक line देखो अपनी copy में कि spring constant मतलब k k depend करता है कि कौन सा material है steel का spring है कि iron का है कि plastic का है तो लिखो k depends on type of material k depends on type of material and dimension of material material तो के किस पर depend करता है कि spring बनी किस की रैकी और कि kape whichever एग कि जैसे मानलो लोहे की है तो उसको तो आप बहुत लंबा की drama दो ले refund किये जिए स्टिल की स्प्रिंग कोईचना तो के किस पर Trust meer करता है यह करथ कि या दिपेंट करता है डिपेंट्स उन टाइप डायमेंशन ऑफ मैट्रियल डिपेंट्स और NOT कि इससी अगा कई डाउट दो पूछ को एक नुमेरिकल मैं कराओं गा तो कोई डाउट नहीं है, तो कोई डाउट नहीं है तो अब ध्यान से दिखना, तो अब कोशन आरहा है अब दूलबाई विदूर्शी दियान से दिखना कोशन, तो कोशन है ये, a spring has a spring has natural length of a spring has natural length of 10 meter and k आपको दे रखा है 100 newton per meter फिर question है find force due to spring find force due to spring if its length if its length is increased to if its length is increased to 25 meter तो question में दे रखा है कि आपके पास एक spring है जिसकी natural length किती है 10 meter ठीक है और k कितना दे रखा है 100 newton per meter फिर question है कि बताओ कि spring कितना force लगाएगी अगर if its length is increased to 25 meter अगर मैंने इसकी लंबाई को बढ़ा के कित्ता कर दिया अगर मानलो मैंने इसकी लंबाई को बढ़ा के कर दिया 25 meter तो देखो force का formula तो अपने को पता है minus k x और minus की जगे minus k की जगे put कर देना 100 अब x क्या लेंगे अब सुनना x का मतलब होता है कि आपने spring को कितना खींचा या कितना compress किया तो आप मुझे बताओ पहले 10 थी बाद में 25 हो गई तो आपने spring को कितना खींचा 15 meter तो x की जगे के आएगा 15 तो answer कितना आएगा minus 1500 newton तो मैं समझ में आया कि नहीं समझ में आया कि ये कैसे आया क्योंकि मेरा main aim ये था कि तुम्हें ये बताओं कि x क्या होता है तो x का क्या मतलब है कि आपने spring को कितना खींचा या कितना compress किया तो इस question में पहले spring कितनी की थी 10 meter लंबी थी बाद में कितनी लंबी कर दी 25 तो मतलब आपने कितना खींचा होगा 15 तो x की जगे आएगा 15 अब इसमें कोई तो पूछो बना अगला question तुम्हें करना है दिश्रा कोई doubt रहा विदूशी अब्दुल भाई यश्र भाई कोई doubt है तो पूछो औके कोई doubt नहीं है तो फिर अगला question तुम्हारे लिए यह रहा तो डाउट है तो पूछ लो मैं अभी भी बोल रहा हूं X का मतलब होता है कि आपने spring को कितना खीचा या कितना compress किया इस question में आपन ने क्या किया था खीचा था तो कोई doubt नहीं है तो फिर question तुमारे लिए यह रहा हूं लिखना हो तो लिख लो लिखना हो तो लिख लो ओके ठीक है तो अब question तुम्हारे लिए रहा हूं सब कोशन द्यांतर सुनना हाँ विदुशी में कोशन कंपैसर कोशन दे रहा हूं कि अ श्प्रिंग वेज नेचुरल लेंड तो अनल का मतलन अचुरल लेंथ अफ ट्वेंटी मिटर एट अब धियांतर सुनना इज तो फिफ्टीन मिटर तो बीच मिटर लंबी स्प्रिंग थी मैने किता कंप्रेस करें किता कर दिया 15 meter if k is 10 newton per meter find force due to spring find force due to spring तो आपको बताना है कि spring के कारण कितना force लगेगा सोचो क्या आएगा इस concern एक spring की natural length है 20 meter and it is compressed to 15 तो एक spring की natural length कितनी है 20 आपने compress करके कितनी कर दी 15 तो अब आपको बताना है कि कितना force लगेगा f है minus k x तो minus की जगे तो minus 1 पट करो k भी दे रखा है लेकिन आप मुझे बताओ कि x क्या आएगा x को 15 मत लेना 20 मत लेना x का मतलब है आपने कितना compress किया पहले 20 थी आपने 15 कितना compress किया पाँच तो यहां पर क्या आएगा पाँच तो आंसर क्या आएगा यह आजएगा तुमारा minus 50 यूटा तो एक्स का मतलब तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया एक्स का मतलब है आपने कितना खीचा या कितना कंप्रेस किया ठीक है और कुछ डावट है इसमें तो पूछो क्लियर है और किसी को कोई डाउट है अचाद लक्षनी है और किसी को कोई डाउट है दिर्शा कोई डाउट है तो पुछो तो अपने पॉटेंशियल एनरजी एक सेकंड का डरिवेशन है बस एक लेंगा स्टोर्ड इन स्प्रिंग तो डरिवेशन का नाम है कि इस प्रिंग के अंदर कितनी एनरजी स्टोर्ड है अब तुम सब ज्यान से समदना अब से समदना सपोस करो कि यह कोई स्प्रिंग है और मालो स्प्रिंग का स्प्रिंग कॉंस्टेंट है के और अभी माल लो कि शुरू में इस spring का कोई भी extension नहीं है माल लो इसकी natural length किती है L ठीक है और माल लो कि फिर मैंने इसको x distance से extend किया तो बताओ मुझे कितना work करना पड़ेगा या फिर बताओ इसमें किती potential energy है तो याद है इस class की शुरुवात में मैंने तुम्हें एक formula लिखवाया था f equal to minus du by dx और अगर तुम्हें याद हो तो अभी थोड़ी दिर पहले हमने formula क्या पड़ा f का minus kx तो f की जगे put करो minus kx इदर क्या जाएगा minus du by dx minus से minus गया तो dx को उदर भीजो तो du क्या हो जाएगा kx dx अब तुम गवराना मत सुनना अब बन integrate करते हैं इदर integrate तो खाली du का अगर तुम भूल गए हो तो वापिस बता दू खाली du का integration होता है u यहाँ पर k constant है k को बाहर निकाल दो अगर तुम भूल गए हो तो x dx का integration होता है x square by 2 तो potential energy का formula किता आया kx square by 2 integration कैसे करते हैं जो power है उसमें एक add कर दो और denominator में उसको ऐसा कासा लिख दो तो integration किता होगा x square by 2 किसका du का integration तो u k तो constant है बाहर निकाल दिया x dx का x square by 2 तो लिखो अपनी copy मैं कि अगर आपने किसी spring को x distance से extend किया या compress किया तो energy stored किती होती है kx square by 2 यहाँ पर k क्या है यहाँ पर k है spring constant k का मतलब क्या है spring constant और x का मतलब है कितना compress किया या फिर कितना extend किया दोनों मैं से कोई एक ही होगा या तो खीचोगा या compress करोगा लिख लो बहुत important derivation है ऐसा काहिए अपने दिमाग में रठ लेना इसको है ना लिख लो इसको ठीक है फिर अपन एक numerical करते हैं वो numerical तो भी करgrass दा k तुम्हे पता है क्या होता है x तुम्हे पता है क्या है तो तुम्ही कर ले लेना अब एक करना हैं ना फिर नहीं आएगा तो मैं करा दूगा ठीक है तो एक कोशन तुम्हारे लिए प्लीज यार सब सभी गर्णा कोई भी गलत मत करना है ना मैं कोशन दे रहा हूँ यह लिख लिख लो लिख लो मुझे पता है मैं थोड़ा सा तेज सेज कराता हूँ इसकी मेरे पाद एक गंटा नहीं होता ना 40-40 होते हैं तो मैं यह चाहता हूं कि तुम जली जली और नी भी लिख पाओ तो मैं तुम्हें नोट्स भेज़ देता हूं तुम बाद में लिख लिए अगर वहाँ है तो एक गंटा बोलना तो बहुत भारी होता है मेरा गला ही खत देखो और स्प्रिंग आफ के इकल तु फाइफ नूटन पर मिटर हैस नेचुरल लेंथ आफ 10 मिटर इफ सुनना इफ लेंथ इंक्रेस्ट तु 20 मिटर फाइन फॉस एंपौर्टिन दी करो सब ट्राय का ईगा स्कानसर कररो सब ट्राय करो अश्प्रिंगあ्नचरल लेंथ लेंथ के और बातरल 10 मिटर फ्लेंथ इंक्रीस Rs.27021 water fight force and energy store आगे सबका किनी आया हो तो एक spring है जिसकी natural length 10 meter है आपने इसकी length को increase करके कितना कर दिया 20 meter सोचो तो आप मुझे बताओ कि x कितना होगा x होगा 10 meter होगा कि नहीं होगा पहले 10 था आपने कीच के 20 कर दिया तो आपने कितना कीचा 10 तो force तो आसानी से आजाएगा minus kx तो minus 5 और यह कितना आजाएगा minus 50 newton और energy stored कितना आजाएगा kx square by 2 तो k कितना है 5 x मतलब 10 का square by 2 तो कितना आजाएगा था जाएगा 250 जूल 250 जूल आएगा इसका अंसर और किसी को यश कोई डाउट है चारूर दिशा तुम लगता है क्लास में से सुनते हो करा भी करो सीख जाओगे करोगे साथ-साथ तो पूछो यह इसके आंसर से ठीक है अब एक दो चीजे हैं बस दो तीन चीजे हैं फिर मैं खतम करूँगा क्योंकि नेक्स टॉपिक कराने का टाइम नहीं बचा इतना अब दो मिंट सुन लेना है वो चीजे इंपॉर्टेंट इसलिए पहला तो ग्राफ सबसे पहला तुम ग्राफ बना दो इसमें कोई ड पूछ लो बना फिर ग्राफ बनाके दो इंपॉर्टन जीजे बताके फिर secular खतम करूँगा है थीक है तो अब ।ो स्भसंदा सबसे पहले ग्राफ बना लो तो पहला ग्राफ है ऐसको यह बनाव इसको एना पहला ग्राफ है लाफिकटिक 4 उब4 puls का औरक्स का और यह ग्रा क कैसा होगा दिखने में ऐसा होगा देखो इस तरीके से होगा बनाओ इसको इस तरीके से होगा यह स्ट्रेट लाइन होगी है मेरा तोड़ा डाइग्राम गलत बना है और दूसरा ग्राफ जो है वह है यू का और एकस का और यह ग्राफ बनेगा एसे इस तरीके से तो फोर्स वर्सरेस एकस खिराफ है और यह यू वर्सरेस एकस खिराफ है यह गलती मत कर डेना एक्जाम में ना और याद को ऐसा भी बनाते वो और इस ग्राफ को ऐसा भी मनाते तुम याद रखतां कौंसा बनाना तुम थ्यूड़ा ग्राफ और इसका सलोप अगर तुम्हें पूछे तो सलोप बोलना माइनस के होता है ठक है। लिख लो इन दोनों जो याद रखना है बसा यह याद रखना है तो यह दोनों ग्राफ याद रखना और यह स्ट्रेट लाओन है ये तम इस को स्ट्रेट बना नहीं आइक्डम बिष्ट लाइन है झुल रहा है वो झौल और एक्जाम में कुछन आता है वह ऐसा हूभी बना कर देंगे और ऐसा भी दे देंगे तो मैं याद रखना है कौन सा है और यू का तो एक ही ग्राफ है ये उपर कि तरह पैरा बोला होता है कोई तुम्हें पूछे ये ग्राफ कैसा है तो इसका नाम की है ये पैरा बॉलिक ग्राफ है ठीक है ये बनाए दोनों और फिर एक चीज और है ठीक है तो अगर ये बना लिया हो तो आप ये कोशन दियान से दिखना कोशन के एक चीज दियान से दिखना ये जो एक साप लेते हो ना ये हमेशा मिटर में लेना सेंटीमिटर में मत लेना अगर सेंटीमिटर में दे रखा है तो उसको मिटर में कनवर्ट करना जैसे एक कोशन तुम ट्राइ करो, और श्प्रिंग अफ के एक वल तु तेन नूटन पर मिटर हैस लेंध अफ तेन सेंटिमेटर। अब सुनना, इंग्लिश अनौ इस स्टेच्च इस इस तेच्च तबाइ फाइ चैंटिमेटर। इस तुम इंग्लिश ध्यान से पड़ो तो देखो कोशन की इंग्लिश क्या बोल रही है कि के तो टैन नूटन पर मिटर है और लेंध दस सेंटिमेटर है इंग्लिश यह बोल रही कि कि इतना इस्ट्रेच किया पांच तो कोशन में आपको एक्स पहले से रखा है पांच में मत लेना, इसको किस में कंवर्ट करना, माइनस की एकस इसका आएगा माइनस 10 ऑ एकस कितना आ जाएगा 5 तो यह आ जाएगा माइनस 0.5 Aujourd हाँ नहीं इसलिए बोल रहा हूं ध्यान रखना सेंटीमेटर में है तो उसको मिटर में कनवर्ट करना कभी भी सेंटीमेटर में मत लेना है ना यह गलती जो तुम सब करते हो मुझे पता है तो और इंग्लिश पढ़ना कि इट इस इस्ट्रेच्ट टू लिखा हुआ है कि इस स्ट्रेच्ट बाय लिखा हुआ है बाय मतलब मैंने कितना खींचा ठीक है और बस एक लास्ट फार्मिला और है फिर अपन खतम यह इसमें डाउट है कि पूछ लो किसी को डाउट है तो तो देख में दूसरी इसमें आंसर किता है 0.5 बिटा ना की 50 क्योंकि आपको किसम ले इस जिए और श्प्रिंग है जैस नेटुरल लेंथ हुआ है एल है एंड इस प्रिंग कॉंस्टरेंट की मतलब एक स्प्रिंग है उसकी नेचूरल लेंथ की पहल और स्प्रिंग कॉंस्टेंट है। अब सुना तो कोश Efendimiz यह रखा है इस फर्ष्ट stretched by x i पतलब पहले आपने कितना stretch किया उसको x i and then again फिर से again stretched by x f तो पहले दिखो तो एक spring है जिसकी length है l तो पहले आपने उसको कितना stretch किया पहले आपने उसको stretch किया x i और बाद में क्या किया बाद में आपने उसको और stretch किया कितना stretch किया x f तो question है find final energy stored तो question है कि आपको बताना है कि finally उसमें कितनी energy stored है तो देखो u क्या होता है half k x square आप मुझे बताओ पहले आपने उसको इतना stretch किया फिर आपने उसको इतना और stretch किया तो आपने total उसको कितना stretch कर रखा है x i plus x f तो energy कितना आएगा half के x i plus x f का whole square बस यह याद रहता और कोई doubt है अब तक तो पूछू ठीक है यह लिख लो पर आज जो पढ़ाया उसमें किसी को को डाउट है तो पूछू energy stored in spring, force due to spring, graph दोनों और potential energy किसी को अब कोई doubt है तो पूछू याद अब दूलियश कोई doubt है तो पूछू सबको clear है चलो clear है तो happy Sunday अच्छा एक चीज है यार सब लो रुपना एक मिनिट अचली तुम्हारा syllabus बहुत लेट चालू हुआ है तो हैना तुम लोग मुझे message कर देना कि तुम्हार स्कूल में कितना हो गया syllabus कहां पर चल रहा है है ना और अगर तुम आगे का पहले करना चाहो मान लो 11 12 13 किसी और टाइब पर इस class के अलावा तो वह पहले कर लो तकि तुम्हारा syllabus हो जाएगा तो तुम मुझे सिफ सब सब WhatsApp में message कर देना एक बार कि तुम्हारा कितना चल रहा है क्या आ रहा है मुझे कुछ पता ही नहीं है एक बार मुझे बता देना सब लोग ठीक है चलो बाए-बाए यार ठाटा